अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत यूनिक सी gajar की हलवे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैं 500 ग्राम gajar को अच्छी तरह से कद्दूकस करके ले लेंगे और एक गैस के ऊपर फ्राई पैन को रख देंगे। फ्राई पैन में हम घी डाल देंगे और घी को अच्छी तरह से मेल्ट होने देंगे। घी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। इसके बाद हम इसके अंदर kishmish और kaju को डालकर अच्छी तरह से भूनेंगे। kishmish और kishmish को फूल जाने के बाद हम इसमें gajar को डालकर अच्छी तरह से भूनेंगे। सब तरफ से gajar को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और gajar को धीमी आंच, मीडियम टू लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए भूनेंगे और इसके बाद हम ढक्कन को कवर कर देंगे। दो से तीन मिनट बाद हम ढक्कन को खोलेंगे। अब इसके इसे gajar को देखो, इसके अंदर gajar का रंग चेंज हो चुका है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पकाएंगे। स्टेज पर हम इसमें एक कप दूध डाल देंगे और मावे को छोटा छोटे चंक्स में तोड़कर सारे हलवे के ऊपर मावे को अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। ध्यान रखना है कि मावे के टुकड़े झीने झीने होने चाहिए। इसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। देखें दूध भी अच्छी तरह से सूख चुका है और मावा भी अच्छी तरह से नरम हो चुका है। इसे हम धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक मिक्स करते हुए भूनेंगे। स्टेज पर हम इसमें शक्कर डाल देंगे। शक्कर डालकर हम कवर कर देंगे फ्राई पैन को। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। शक्कर भी घुलना शुरू हो गई है। इसे हम gajar के अंदर शक्कर को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक पकाएंगे और इसे वापस कवर कर देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर इलायची पाउडर डाल देंगे। हलवा बिल्कुल पककर रेडी हो चुका है। एक सॉस पैन ले लेंगे, उसके अंदर 500 एम एल दूध डाल डाल देंगे और दो चम्मच kastard पाउडर मिक्स करके दूध में डालकर उसे धीमी आंच पर पकाएंगे और उसके अंदर मावा भी डाल देंगे। मावे के टुकड़े करके हम इसे डालना है और इसे बराबर मिक्स करते हुए पकाना है। हमें हाथ रोकना नहीं है, हम इसे बराबर मिक्स करते रहना है और इसके अंदर शक्कर डाल देंगे। शक्कर डालकर उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उसके बाद दूध थोड़ा गाढ़ा होने लगे, उसके बाद हम फ्लेम को हाई करके उसे पकाते रहेंगे। हाई फ्लेम पर हम दूध को मिक्स करते हुए पकाते रहेंगे। हमें हाथ नहीं रोकना स्टेज पर। दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है। देखो इस तरह से दूध गाढ़ा हो गया है उसके अंदर बबल भी आना शुरू हो गए हैं।
इस तरह से हमारी क्रीम बनकर रेडी हो जाएगी। हमारी क्रीम बनकर रेडी हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब एक आइसक्रीम बॉल में हम gajar को अच्छी तरह से सेट करेंगे। gajar के हलवे को डालकर आइसक्रीम बॉल में एक चम्मच की मदद से सब तरफ़ से अच्छी तरह से प्रेस करके अच्छी तरह से सेट कर देंगे। ये अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब हम इसके अंदर कस्ट क्रीम kastard पाउडर की जो हमने बनाई थी वो इसके अंदर पोर करेंगे। इसे अच्छी तरह से हम धीरे धीरे से डालकर पोर करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि क्रीम अच्छी तरह से सेट हो जाए। इसके बाद हम इसके ऊपर पिस्ते और केसर के धागे से गार्निश करेंगे। देखिए, इस तरह से हमारी gajar का हलवा बनकर रेडी हो चुका है। आप भी इसे ज़रूर बनाएँ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है। आप जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया है, उन लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you for watching.